हेलो एवरीवन, वंस अगेन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फिर से pocket novel की ही एक स्टोरी का रिव्यू जिसका नाम है Mera Ishq meri ibadat। इसकी ऑथर है राखी शर्मा। पहले हम इस स्टोरी के टाइटल को जान लेते हैं। इश्क और मोहब्बत सुनने में यह शब्द बड़ा ही खूबसूरत लगता है, लेकिन इश्क और मोहब्बत के सफ़र में बहुत कुछ कुर्बान करना पड़ता है। यह कहानी तो ऐसे दो ऐसे लोगों की है जिनके जीवन में इश्क या मोहब्बत जैसे शब्द मायने नहीं रखते थे। अर्जुन सिंह शेखावत जब 10 साल का था, उसकी माँ ने उसके पिता को गरीब होने के कारण छोड़ दिया था और किसी अमीर आदमी के साथ चली गई थी। और 10 साल की उम्र में ही अर्जुन ने सोच लिया था कि वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनेगा और एक दिन उसने वो मुकाम हासिल भी कर लिया। अर्जुन सिंह शेखावत दुनिया का नंबर वन बिजनेसमैन, जिसके एक इशारे पर पूरा शेयर मार्केट हिल जाता था और वक्त के साथ बहुत ही क्रूअल, हार्टलेस और बेदर्द बन गया था। और दूसरी तरफ थी चाहत महेश्वरी, जिसके पिता को सारा समाज जानता था, लेकिन फिर भी चाहत के माथे पर नाजायज़ होने का धब्बा लगा हुआ था। चाहत अर्जुन की कंपनी में पिछले चार साल से अर्जुन की पर्सनल सेक्रेटरी सेक्रेटरी का काम करती थी, जॉब करती थी वहाँ। लिखे दिखने में एकदम साधारण, लेकिन अपने काम में एकदम परफेक्ट। और अर्जुन को चाहत का काम बहुत पसंद आता था। अर्जुन की नज़रों में चाहत एक परफेक्ट सेक्रेटरी थी। चाहत की दूसरी सिर्फ उसकी दुनिया थी उसकी माँ, इसलिए चाहत शायद वक्त से पहले ही समझदार हो गई थी, या फिर हालात ने उसे समझदार बनने पर मजबूर कर दिया था। अर्जुन और चाहत दोनों की ही नज़रों में इश्क और मोहब्बत की कोई अहमियत नहीं थी और अर्जुन को तो इश्क और मोहब्बत जैसे शब्दों से नफ़रत भी थी। लेकिन कहते हैं ना कि खुशी, दर्द और इश्क कभी किसी की ज़िंदगी में दस्तक दे दें, किसी को पता भी नहीं चलता। और ऐसा ही हुआ अर्जुन के साथ, जिसे अपनी ही सेक्रेटरी से इश्क हो गया। लेकिन चाहत ने अर्जुन के इश्क को अपनाने से मना कर दिया और यहीं से शुरुआत हुई अर्जुन की जुनून भरी मोहब्बत की। आखिर क्या वजह थी अर्जुन को चाहत से मोहब्बत हुई? तो दिखने में भी साधारण थी और जिसका ना कोई बैकग्राउंड था। जानने के लिए आपको पढ़ना होगा Mera Ishq meri ibadat है और reviews के लिए मैं हूँ। तो अब बात करें रिव्यू की, तो मुझे ये स्टोरी कैसी लगी? तो मुझे स्टोरी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। इस स्टोरी में जो अर्जुन है वो बहुत ही खड़ूस है, लेकिन जो चाहत है वो उसके साथ चार साल से है। लेकिन कुछ ऐसी सिचुएशन आती है कि इन लोगों को फेक मैरिज करनी पड़ती है और जो अर्जुन है वो उसे फोर्स करता है कि अब आपको इस पलक को कि चाहत को कि अब आपको इस मैरिज में रहना पड़ेगा। लेकिन पलक जो है वो हमेशा भागती रहती है उससे और अब काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार स्टोरी है। इस स्टोरी में काफ़ी सस्पेंस है, बहुत ज़्यादा मज़ा है। लेकिन ये है कि अब देखना ये है कि मुझे भी काफ़ी एक्साइटमेंट है कि इस स्टोरी में जो चाहत है वो अर्जुन को के को एक्सेप्ट करेगी और दोनों ही अभी मतलब कंफ्यूज हैं कि हमको एक दूसरे से प्यार है या नहीं है। बट अर्जुन के लिए चाहत एक टाइप एक टाइप से कह सकते हैं जुनून बन चुकी है और उसे इस बात का पता भी नहीं है। वो ये सोचता है कि चाहत जो है वो उसके लिए परफेक्ट है और जो चाहत है वो उससे हमेशा भागती रहती है। और ये क्या वजह है इस स्टोरी में आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा। बाकी मुझे स्टोरी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। अभी इस स्टोरी के सिर्फ ट्वेंटी वन एपिसोड आए हैं तो आप pocketnovel पर जाकर इस स्टोरी को ज़रूर सुन सकते हैं। बाकी मुझे स्टोरी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है और इसमें से मैं आपको दूंगी टेन में से नाइन तो ज़रूर ही दूंगी क्योंकि मुझे स्टोरी काफ़ी अच्छी लगी यार, और आप भी पढ़ सकते हैं। तो thank you for watching and subscribe कर दीजिए मेरे चैनल को एंड लाइक कर दीजिए मेरे वीडियो को ऐसे ही स्टोरीज़ के रिव्यू जानने के लिए। और मेरी स्टोरीज़ आपको सुनना है तो आप मे-, मेरे चैनल पर जाकर, इस चैनल पर जाकर आप मेरी स्टोरी सुन सकते हैं। Thank you for watching.